नमस्ते, वंदे मातरम। आपका स्वागत है इस नए वीडियो में। और today we are going to discuss fluid properties and the tagline of our channel is be update in your life. जीवन में सदैव अपडेट रहें। आज हम चर्चा करेंगे Fluid Properties के बारे में। चलिए शुरुआत करते हैं। तो Fluid Properties को समझने से पहले हमें समझना चाहिए कुछ बेसिक टर्म्स। तो सबसे पहला टर्म जो आपके सामने इंट्रोड्यूस करते हैं वो है फ्लूइड। तो what is fluid? Fluid is a substance that continually deforms under an applied shear stress और external force. Fluids are a phase of matter and include liquids, gases and plasma. आप जानते हैं कि किसी भी मटेरियल की चार स्टेट होती हैं, liquid, solid, gases and plasma. Generally तीन लिखी जाती हैं, लेकिन प्लाज्मा भी आ गया है, और उन चार में से तीन आती हैं फ्लूइड के अंतर्गत, लिक्विड, गैसेस एंड प्लाज्मा। तो कोई भी सब्सटेंस जो एक्सटर्नल अप्लाइड शियर स्ट्रेस के अधीन लगातार डिफॉर्म हो सकता हो उसे बोलते हैं फ्लूइड। जैसे अगर आप एक पानी की बूंद को शियर स्ट्रेस अप्लाई करें, पहले स्ट्रेस अप्लाई करें, तो कब तक डिफॉर्म होगी? जब तक वो हो सकती है। आप किसी गुब्बारे में हवा भरी उसे डिफॉर्म करना चाहें तो वो हवा तब तक डिफॉर्म होगी जब तक तो गुब्बारा नहीं टूट जाएगा। गुब्बारा टूट जाएगा, अगर गुब्बारे के अंदर फ्लेक्सिबिलिटी हो तो वो लगातार डिफॉर्म होती चली जाएगी। तो कोई भी सब्सटेंस जो एक्सटर्नल शियर स्ट्रेस के अंतर्गत लगातार डिफॉर्म हो सकता है वो फ्लूइड है। या कोई भी सब्सटेंस जो बह सकता है या बहने की प्रवृत्ति रखता है, that is the fluid fluid. They are substances with zero shear modulus. Zero shear modulus क्यों है? क्योंकि शियर स्ट्रेस जब भी आप अप्लाई करते हैं लगातार वो आपका डिफॉर्म होता चला जाता है। In simpler terms, substances which cannot resist any shear force applied to them, example liquid, gas and plasma. अगर आप एक डस्टर पर, एक सॉलिड पर शियर फोर्स अप्लाई करते हैं तो वो उसको रजिस्ट करता है, लेकिन लिक्विड एंड गैसेस नहीं कर पाते। काफ़ी सारे लोगों को लगता है फ्लूइड का मतलब होता है लिक्विड, लेकिन यहाँ आपको स्पष्ट हो जाना चाहिए कि फ्लूइड में सारे गैसेस, चाहे वो नाइट्रोजन हो, चाहे हाइड्रोजन हो, चाहे ऑर्गन हो, चाहे ऑक्सीजन हो, कार्बन डाइऑक्साइड हो, कार्बन मोनोऑक्साइड हो, सारे गैसेज आते हैं किसमें? फ्लूइड में। सारे लिक्विड्स अभी आते हैं फ्लूइड में। आप चाहे इथेनॉल की बात करें, आप मीथेनॉल की बात करें, आप किसी अल्कोहल की बात करें, पेट्रोल की बात करें, डीजल की बात करें, all liquids are fluid, right. Now fluid mechanics. What is fluid mechanics? It is that branch of science in which we study about nature and behavior of fluid in rest as well as in, as in motion. कोई भी फ्लूइड जब रेस्ट में होता है या मोशन में होता है, गति कर रहा होता है, उस समय उसकी प्रकृति और व्यवहार किस तरह का होगा, इसकी स्टडी हम करते हैं फ्लूइड मैकेनिक्स में। Thus this branch of science deals with the static, static kinematics and dynamic aspects of fluid. तीन एस्पेक्ट की चर्चा करती है, स्टैटिक एस्पेक्ट्स की करती है, काइनेमेटिक एस्पेक्ट्स की करती है एंड डायनेमिक एस्पेक्ट्स की भी करती है fluid mechanics.
अब प्रॉपर्टीज ऑफ फ्लूइड पे पहुंच गए हम और पहली प्रॉपर्टी आती है मास डेंसिटी। जो क्वेश्चन BME, जो बच्चे BME के स्टूडेंट्स हैं उन्हें ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। जो बच्चे फ्लूइड मैकेनिक्स के हैं उन्हें भी इससे संबंधित, अ, जो क्वेश्चंस हैं वो एग्जाम में पूछने को मिलते हैं। तो हम बात कर रहे हैं मास डेंसिटी की। What is mass density? Mass density is very simple. Mass density for a substance is defined as the mass occupied per unit volume. It is generally denoted by the symbol rho. Per unit volume में कितना मास होता है वो कहलाता है मास डेंसिटी। इसे हम रो से प्रदर्शित करते हैं, डिनोट करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं। मैथमेटिकली मास डेंसिटी बराबर है मास अपॉन वॉल्यूम। आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मास अपॉन वॉल्यूम, रो बराबर है M upon V. SI unit of mass density, mass की यूनिट क्या होती है आप देख पा रहे हैं यहाँ पे केजी, और वॉल्यूम की यूनिट होती है मीटर क्यूब। तो मास डेंसिटी की यूनिट हो जाएगी भाई केजी पर मीटर क्यूब। एसआई यूनिट की बात करेंगे आप। कई लोग वॉल्यूम को लीटर में नापते हैं, तो जिन लोगों को ना पता हो वो नोट कर लें यहाँ पे कि एक लीटर बराबर होते हैं ten to the power minus three metre cube, या एक मीटर क्यूब बराबर होते हैं एक हज़ार litre. One metre cube is equal to one one thousand litre. The mass density of water at 15.5 degree Celsius is 1000 kg per meter cube, and for air at 20 degree Celsius and atmospheric pressure the mass density is 1.24 kg per meter cube. पानी की मास डेंसिटी हम सामान्यतः जब न्यूमेरिकल करते हैं, अनटिल अनलेस अगर ये अलग से स्पेसिफाई ये क्वेश्चन में है तो बात अलग है, नहीं तो हम इसको 1000 केजी पर मीटर क्यूब ही लेंगे। पानी यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एयर जो होता है, एयर जितनी भी गैसेस होते हैं वो सभी कंप्रेसिबल होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि दिए हुए मास के लिए उनका वॉल्यूम परिवर्तनशील होता है। आपने गुब्बारा लिया, आपने अगर गुब्बारे को दबाना शुरू किया तो आप उस मास तो उसका बदल नहीं रहे, लेकिन उसका वॉल्यूम बदल रहा है। मतलब गिवन मास के लिए आप उसके वॉल्यूम को चेंज कर सकते हैं, तो उसका मास डेंसिटी भी चेंज हो जाएगा। इसलिए गैसेस की मास डेंसिटी कांस्टेंट नहीं होती है, लेकिन लिक्विड की मास डेंसिटी कांस्टेंट होती है। पानी अगर आपके पास है तो पानी को खींच करके आप उसकी वॉल्यूम बढ़ा के दो लीटर नहीं कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं कि ग-, गर्मियों के दिनों में जो टायर होते हैं वो अक्सर बहुत सारे जो टायर हैं वो फट जाते हैं गाड़ियों के। क्यों फट जाते हैं? क्योंकि एक्सटर्नल टेम्परेचर के कारण अंदर जो एयर है उसकी क्वांटिटी नहीं बढ़ती है, लेकिन उसकी वॉल्यूम बढ़ जाती है। वॉल्यूम बढ़ जाती है मतलब गिवन मास के लिए उसका वॉल्यूम बढ़ जाता है, मतलब मास अपॉन वॉल्यूम का जो रेशियो है मास डेंसिटी वो कांस्टेंट नहीं रहता है। इसीलिए गैसियस को हम बोलते हैं कंप्रेसिबल फ्लूइड। ये आपको याद रखना है, all gases are compressible fluid and liquids को हम बोलते हैं इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड, ऐसा फ्लूइड जिसे कंप्रेस नहीं किया जा सकता, that are, that is the liquid, right. Next property is specific weight. It is also known as weight density. It is defined as the weight per unit volume. It is denoted by small w.
SI unit of specific weight is newton per metre cube. Mathematically specific weight is equal to weight upon volume. Weight upon volume आपने देखा यहाँ पे, एंड वेट बराबर जो होता है फ्रेंड्स वो होता है एम इंटू जी, ये यहाँ पे लिखा है हमने। एम अपॉन वी क्या होता है, मास डेंसिटी रो जी। तो स्पेसिफिक वेट स्मॉल डब्ल्यू आ गया रो जी। काफ़ी सारे बच्चे वेट और मास में अंतर नहीं जानते हैं, उन्हें हम क्लियर कर देते हैं कि वेट क्या होता है। Weight is the force by which a body is attracted towards the center of earth. Weight एक प्रकार का ग्रेविटेशनल फोर्स है। वेट की यूनिट मीटर होती है, केजी नहीं होती है। आप कई बार कहते हैं कि मेरा वेट 80 केजी है, तो आप वेट की बात नहीं कर रहे हैं वहाँ पे। वहाँ पे अगर आप वेट की बात कर रहे हैं तो 80 के जी एफ की बात कर रहे हैं। के जी एफ लगा देते हैं तो उसमें 9.8 का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आपको, 80 इंटू 9.8 न्यूटन, इतना हो जाएगा वेट। वो मास होता है, 80 के जी है, right. Next property specific volume. जब भी आपके सामने टर्म आता है स्पेसिफिक, तो उसका तात्पर्य हमेशा ज़्यादातर केसेस में होगा रेशियो। स्पेसिफिक वॉल्यूम की बात करेंगे, स्पेसिफिक एंथैल्पी की बात करेंगे हम थर्मोडायनेमिक्स में, या स्पेसिफिक इंटरनल एनर्जी की बात करेंगे तो वो रेशियो होगा जरूर। स्पेसिफिक वॉल्यूम क्या है? It is defined as the volume per unit mass. और डेंसिटी क्या है? डेंसिटी है मास पर यूनिट वॉल्यूम, मतलब उसका रेसिप्रोकल हो गया ना ये मास डेंसिटी का। It is reciprocal of mass density. Clear पता चल रहा है हमें। एसआई यूनिट मास डेंसिटी क्या होती है? केजी पर मीटर क्यूब, तो इसकी क्या हो जाएगी? उसकी reciprocal metre cube per KG. It is denoted by small V. Mathematically specific volume बराबर है volume upon mass. You can see it, volume upon mass, V upon M, यानी वन अपॉन रो। तो स्पेसिफिक वॉल्यूम मास डेंसिटी का रेसिप्रोकल है भाई। नेक्स्ट प्रॉपर्टी हमारे सामने आ गई स्पेसिफिक ग्रेविटी। स्पेसिफिक ग्रेविटी को डिफाइन करने के पहले एक एग्जांपल अच्छे से समझ लीजिए। जब भी आप कहते हैं कि मेरी क्लास में रैंक थर्ड है, इसका तात्पर्य हुआ कि आप अपने आप को कंपेयर कर रहे हैं क्लास के टॉपर से, उसको स्टैंडर्ड मान के आप बता रहे हैं। कोई कहता है क्लास में मेरी जो रैंक है वो एट्थ है, मतलब वो टॉपर से कंपेयर कर रहा है, तो वहाँ पे टॉपर को स्टैंडर्ड स्टूडेंट माना जा रहा है। ऐसे ही लिक्विड्स की जब हम बात करते हैं तो लिक्विड्स के परफॉर्मेंस को असेस करने के लिए, इवेलुएट करने के लिए, कंपेयर करने के लिए हम पानी को स्टैंडर्ड फ्लूइड मानते हैं। कोई सोच पूछेगा पानी क्यों? क्योंकि पानी ही, water is the most O, I must say water is the omnipresent fluid. Water is the fluid which is used everywhere in all physiological, chemical and industrial applications in our life. तो सर्वव्यापी फ्लूइड है, सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला लिक्विड है पानी, इसलिए पानी को मानते हैं हम स्टैंडर्ड फ्लूइड। किसी की भी तुलना जब करते हैं हम लिक्विड की तो पानी से करते हैं। और गैसेस की तुलना हम करते हैं जब, तो गैसेस के लिए हम मानते हैं एयर को स्टैंडर्ड फ्लूइड। और एयर कोई एक गैस नहीं होती है, आपको पता होगा अच्छी तरह से कि एयर जो है is a mixture of gases, जिसमें अठहत्तर परसेंट, सेवेंटी एट परसेंट नाइट्रोजन होती है, ट्वेंटी वन परसेंट ऑक्सीजन होती है and other traces of, uh, gases are there like carbon dioxide and argon. तो एक चीज़ क्या के लिए समझ आई कि water is standard fluid for liquids and air is standard fluid for gases. अब समझते हैं specific gravity. It is defined as the ratio of mass density of a given fluid and mass density of standard fluid. दिए हुए फ्लूइड की मास डेंसिटी और स्टैंडर्ड फ्लूइड की मास डेंसिटी के रेशियो को, अनुपात को बोलते हैं स्पेसिफिक ग्रेविटी। चाहे तो इसको मास डेंसिटी के टर्म्स में परिभाषित कर लें, it is denoted by S, और चाहे तो इसको हम स्पेसिफिक वेट के टर्म्स में भी परिभाषित कर सकते हैं। In other words it is also defined as the ratio of specific weight of a given fluid, दिए हुए फ्लूइड का specific weight and specific weight of a standard fluid. तो स्पेसिफिक वेट का रेशियो भी ले सकते हैं हम, दिए हुए फ्लूइड का specific weight and standard fluid का स्पेसिफिक वेट, या मास डेंसिटी का रेशियो भी ले सकते हैं हम। स्पेसिफिक ग्रेविटी is unitless, ये यूनिटलेस होती है। क्यों होती है? क्योंकि मास डेंसिटी और मास डेंसिटी का रेशियो होता है। And dimensionless term for liquids and gases water and air are treated as standard fluid. उदाहरण के तौर पे आपको डीजल की स्पेसिफिक ग्रेविटी निकालनी है, तो डीजल लिक्विड है, इसके लिए स्टैंडर्ड फ्लूइड क्या होगा? पानी होगा। तो डीजल की मास डेंसिटी डिवाइडेड बाई पानी की मास डेंसिटी, तो आपको मिल जाएगी स्पेसिफिक ग्रेविटी। मरकरी की निकालनी है, मरकरी मेटल, मेटल है लेकिन है तो लिक्विड। मरकरी की मास डेंसिटी होती है तेरह हज़ार छः सौ, thirteen thousand six hundred K G per metre cube, और पानी की होती है one thousand K G per metre cube. तो thirteen hundred six thousand K G per metre cube divided by one thousand K G per metre cube, that will give you thirteen point six. It means specific gravity of mercury is thirteen point six. Formula से समझते हैं इसको, और we can write specific gravity equal to mass density of a given fluid upon mass density of a standard fluid, अथवा specific weight of a given fluid और specific weight of a standard fluid. जो बच्चे BME पढ़ते हैं, जो बच्चे फ्लूइड मैकेनिक्स पढ़ते हैं इंजीनियरिंग में, उनमें सामान्यतः गैसेस नहीं आती हैं फ्लूइड मैकेनिक्स के अंतर्गत। फ्लूइड मैकेनिक्स में गैसेस की चर्चा नहीं होती है, गैसेस की चर्चा अलग से गैस डायनामिक्स नाम के चैप्टर में होती है। तो हम लिक्विड्स के लिए बात करेंगे मैंने इसकी। तो लिक्विड के लिए एस बराबर कितना हो जाएगा? रो, रो मतलब दिए फ्लूइड की मास डेंसिटी अपॉन पानी की मास डेंसिटी। पानी कितनी? एक हज़ार, और वी कैन से रो बराबर है S into one thousand. You can see in the last. Okay, एक न्यूमेरिकल ले लेते हैं, एक और न्यूमेरिकल लेंगे, न्यूमेरिकल थोड़ा क्लियरिटी आती है। Calculate mass density, specific weight and specific gravity of a 2 litre of a liquid. 2 litre मतलब वॉल्यूम विच वेट 29.43 न्यूटन, ये वेट दिया है। तो गिवन क्या है हमें, वॉल्यूम दिया मैंने 2 लीटर, वेट कितना दिया है 29.43 न्यूटन। लेकिन लीटर तो ऐसा यूनिट भाई नहीं होता है, और हम आपको बता चुके हैं 1 लीटर बराबर है ten to the power minus three metre cube. तो जब हम स्पेसिफिक वेट की ओर बढ़ते हैं तो स्पेसिफिक वेट में आप देख पा रहे हैं, क्या देख पा रहे हैं, स्पेसिफिक वेट बराबर weight upon volume, weight upon volume. हमने वेट की वैल्यू रखी 29.43, लेकिन लीटर को क्या लिखा है two into ten power minus three metre cube, और ये हमें मिल गया है 14,715 न्यूटन पर मीटर क्यूब। स्पेसिफिक वेट मिल गया है। लेकिन स्पेसिफिक वेट जो होता है वो कहते हैं रो जी, तो रो बराबर क्या है स्पेसिफिक वेट अपॉन डब्लू, इससे हमें क्या मिल गया, इससे रो मिल गया fifteen thousand, fifteen hundred K G per metre cube. So specific gravity कितनी हो जाएगी, स्पेसिफिक ग्रेविटी है rho upon 1000, 1500 divided by 1000, that is 1.5। आसान न्यूमेरिकल था आपके लिए, कोई डाउट हो तो आप पूछ लेना। एक और न्यूमेरिकल है, determine the density, weight and specific weight of 1 litre of a liquid. 1 litre मतलब वॉल्यूम दी है विद स्पेसिफिक ग्रेविटी 0.89 और स्पेसिफिक ग्रेविटी भी दी है। तो क्या क्या गिवन है हमें भाई, हमें गिवन है वॉल्यूम, वॉल्यूम कितनी है 1 लीटर, 1 लीटर मतलब ten power minus three, three metre cube है, मीटर क्यूब लिखा होना चाहिए यहाँ पे। स्पेसिफिक ग्रेविटी है 0.89, तो स्पेसिफिक ग्रेविटी बराबर एस बराबर होता है रो अपॉन 1000, तो इससे हमें मास डेंसिटी मिल गई, मास डेंसिटी होगी एस इंटू 1000, तो 0.89 इंटू 1000 आठ सौ नब्बे के जी पर मीटर क्यूब मास डेंसिटी मिल गया भाई। अब क्या दरकार है स्पेसिफिक वेट की, तो स्पेसिफिक वेट कितना होता है रो इंटू जी, आठ सौ नब्बे इंटू जी की वैल्यू कितनी है 9.81, तो ये मिलता है हमें 8730.9 मीटर क्यूब। अब स्पेसिफिक वेट की प्राप्ति हो चुकी है। अब स्पेसिफिक वेट बराबर होता है वेट अपॉन वॉल्यूम, तो वेट बराबर कितना हो जाएगा specific weight into volume, multiply कर दिया तो ये वैल्यू आ गई हमारी वेट की eight point seven three zero nine, eight point seven three zero nine newton हमें मिल गया यहाँ पे वेट। इस न्यूमेरिकल के बाद हम बढ़ रहे हैं आगे की तरफ। Uh, thank you very much my dear students for watching this video. Please like, comment, share this video. You are also requested to subscribe this channel. If you have any doubt then please ask your questions in the comment section. Jai Hind, Jai Bharat.